हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंसीधर, RND digital में आप सभी का स्वागत है। हमारा इस यूट्यूब सीरीज में आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप जानते हैं आज का जो ज़माना है वो वीडियो का ज़माना है, यानी लोगों को कुछ भी चाहिए, वो कुछ सीखना हो या खुद को एंटरटेनमेंट करना हो, तो उसके लिए लोग आजकल ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है वो है यूट्यूब में दे रहे हैं। आज आपको मैं इंटरेस्टिंग चीज़ बताने वाला हूं जो है youtube tags के बारे में, यानी youtube video tags के बारे में। जो न्यू क्रिएटर्स है, जो यूट्यूब पे अपना करियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम लोग यूट्यूब पे कुछ भी सर्च करते हैं, मान लीजिए आप यूट्यूब पे सर्च करते हैं how to make chicken curry, ऐसे आपने सर्च किए। किसी को कुछ सीखना है, ऐसे सर्च करते हैं कि how to, how to create YouTube channel, कोई ऐसे सर्च करते हैं कि how to generate lead, कोई ऐसे सर्च करते हैं कि how to generate lead from social media. यानी इस टाइप के जो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हम यूट्यूब में सर्च करते हैं, जब हम सर्च करते हैं उस टाइम पे हमें एक ही वीडियो नहीं दिखाता है यूट्यूब। सर्च करने के बाद हमें एक साथ 15, 20, 25 वीडियो का पूरा लिस्ट दिखाता है। सो, ये जो 15, 20, 25 वीडियो का लिस्ट दिखाता है उसमें से कोई एक वीडियो हम देखते हैं। जब वो वीडियो हम देखते हैं, कंटिन्यू देखते हैं, और वो जो वीडियो एंड होता है, अगर आपके ऑटो प्ले एनेबल है उस टाइम पे वो वाले वीडियो के बाद आपने जो पर्टिकुलर चीज़ों लिख के आपने सर्च किए होंगे उसी टाइप के नेक्स्ट वीडियो चालू हो जाता है। अगेन वो नेक्स्ट वीडियो देखने के बाद जब एंड पे आप आते हैं फिर तीसरा वीडियो ऑटोमेटिक चालू हो जाता है जिस टाइप के सर्च आपने किए थे। यानी आप एक बार सर्च किए थे और फिर आपको उस टाइप के वीडियो बार बार आपको दिखना शुरू हो गया। उसके बाद कभी-कभी ऐसे भी होता है जब आप यूट्यूब से चले गए, आप कोई दूसरे प्लेटफॉर्म पे गए और फिर से जब आप यूट्यूब पे रिटर्न आते हैं उस टाइम पे आप इससे पहले क्या सर्च किए थे, किस टाइप के चीज़ें आप यूट्यूब में सर्च किए थे, उसके रिलेटेड वीडियो आपको दिखाने लगता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बात कर रहा हूँ YouTube video tags के बारे में। ये जो पुराने क्रिएटर्स है, जो बड़े क्रिएटर्स है, उन सभी लोगों को ये चीज़ें पता है कि वीडियो tags क्या होता है। अगर आप आपके वीडियो को रैंक कराना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि यूट्यूब सर्च में आपके वीडियो आए, आप चाहते हैं कि यूट्यूब सजेस्टेड वीडियो में आपके वीडियो आए, आप चाहते हैं कि आपका वीडियो का बहुत व्यू हो, आप चाहते हैं कि आपके वीडियो बहुत सारे लोगों को दिखाया जाए, उसके इंप्रेशन बढ़िया हो, उसके सीटीए बढ़िया हो, इसके लिए आपको वीडियो में बहुत ही बढ़िया टैग लिखना पड़ेगा। सो, बिना टैग में आप आपके यूट्यूब वीडियो जो है वो सजेस्टेड में, ब्राउज फीचर्स में नहीं आ सकता, मतलब आने का चांसेस बहुत ही कम है। अगर आप बहुत बड़ा यूट्यूबर है, बहुत फेमस यूट्यूबर है, तो आपके लिए शायद टैग नहीं भी देंगे चलेगा। बट अगर कोई न्यू क्रिएटर्स है, नया अपना यूट्यूब में चालू किए हैं, नया नया वीडियो बना रहे हैं, उनके लिए वीडियो में टैग लिखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये टैग का मतलब क्या है मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा। टैग का मतलब ये हो जाता है कि हम क्या लिख के सर्च करते हैं। मान लीजिए कि मैंने लिखा how to make chicken curry, या फिर मैंने लिखा कि how to create lead on social media, तो ऐसे मैंने लिखा, बट किसी और ने जब सर्च करेंगे वो ऐसे सर्च करेंगे ज़रूरी नहीं है। तो जब लोग सर्च करते हैं क्या पर्टिकुलरली लिख के सर्च करते हैं उसको यूट्यूब में हम टैग बोलते हैं, जिसको हम जनरल डिजिटल मीडिया के लैंग्वेज में हम कीवर्ड्स बोलते हैं। यानी आपको आपके वीडियो के आप कितने अच्छे से कीवर्ड्स या टैग लगा रहे हैं उसके हिसाब से डिपेंड्स करेगा कि आपका वीडियो रैंक करेगा कि नहीं करेगा। आज मैं कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा टॉप टू टिप्स। आपको दो ऐसे टिप्स बताऊंगा जो टिप्स आप देख के आप आपके वीडियो में बहुत ही बढ़िया आप tags लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देर नहीं करके चलिए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे।
फ्रेंड्स, हम ऑलरेडी कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं। जैसे मैंने आपको इंट्रो में बताया था कि मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि आपको आपके वीडियो के लिए टैग कैसे लिखना है। सो, मैं आपको दो प्रैक्टिकल टिप्स बताऊंगा। पहला टिप्स, आपको पहले क्या करना है, आपको Google ओपन कर लेना है। आप देखिए मेरे यहाँ पे Google ओपन है। Google ओपन करके आपको Google के जो सर्च बार है वहां पे आपको सर्च करना है जिस टॉपिक पे आप वीडियो बना बनाए हैं, जिस टॉपिक पे आप वीडियो अपलोड करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे Google में आपको टाइप कर लेना है। आप जानते हैं Google जो है वो दुनिया के सबसे बड़ा सर्च इंजन है और YouTube जो है वो Google के ही प्रोडक्ट है। तो आपको पहले, जैसे कि मेरा एक वीडियो है मैंने अपलोड किया हुआ है, वो वीडियो का जो टाइटल है वो है how to improve your local ranking on Google my business, यानी Google my business का लोकल रैंकिंग हम कैसे इंप्रूव करें, ये मेरा टाइटल है। तो मैं यहाँ पे Google में आके उसको मैंने सर्च किया। अभी आप देखें कि मैंने जैसे सर्च किया ना, मेरा माउस देखिए, मैं मेरे माउस जहाँ पे है आप देख सकते हैं, नीचे नीचे देखिए कि ऑटोमेटिक सजेस्टेड सर्च कितने आ गए, ये सारे आप देख सकते हैं। मैं माउस ओवर कर रहा हूँ, ये सारे देख सकते हैं, ये सारे ऑटोमेटिक सजेस्टेड में आ गया, यानी ये सारे भी टैग है, यानी लोग इस तरीके से भी सर्च करते हैं। यहाँ पे देखिए मैं एक दो आपको पढ़ के बताता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है Google my business SEO, यहाँ पे लिखा हुआ है Google my business secret, यहाँ पे लिखा है देखिए how to improve Google search rankings, यानी दुनिया के जो डिफरेंट डिफरेंट पब्लिक है वो इस टाइप के अलग अलग वर्ड से सर्च करते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे जैसे टॉपिक डाल दिया तो यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे जो है टैग आ गए। अभी ये जो टैग है इसमें से आपको जो सही लगे तो आपको इसको कॉपी कर लेना है। मैं एक तरीका बताता हूँ। अभी मान लीजिए इसको इस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए मैंने बनाया है कैसे, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। अभी देखिए मैंने यहाँ पे वर्ड फाइल में बनाया हुआ है।
आप जब टैग लिखेंगे ना उस टाइम पे आपको ध्यान रहे सारे वर्ड जो है, लेटर्स जो है वो सारे स्मॉल में होना चाहिए, इसके अंदर कोई भी कैपिटल लेटर नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे सारे टैग जो है वो स्मॉल में लिखा हुआ है, कोई भी कैपिटल्स नहीं है। एक टैग जैसे ही खत्म होगा उसके आगे आपको कमा देना है। ये देखिए, ये मेरा जैसे यहाँ पे टैग खत्म हुआ तो कमा देना है, यानी एवरी टैग के आगे आपको इस टाइप के कमा देना है। तो यहाँ पे ये सारे टैग के बात किया। अभी टैग जो है मैं आपको बाद में बताऊंगा कितने टाइप के टैग है। तो यहाँ पे एक तरीका हो गया, Google में आप इस टाइप के टैग आप सर्च कर सकते हैं। तो दूसरा तरीका हो गया, जैसे आपने आपके टॉपिक आपने डाले, यहाँ पे देखिए सजेस्टेड भी यहाँ पे दिखा दिया, ये भी आपका टैग हो सकता है। यहाँ पे देखिए ten ways to rank higher on Google Maps, हाँ इसको भी आप कॉपी कर सकते हैं, बट यहाँ पे जो पहले सब वर्ड है कैप्स में है इसको आपको स्मॉल करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ये भी आपके टैग हो सकते हैं, पीपल ऑल्सो आस्क करके ये आ रहा है। तो यहाँ पे ये सब जो लिखा हुआ है कि how do I improve my local ranking, वो भी टैग हो सकता है। How do I rank locally on Google, वो भी टैग हो सकता है। यहाँ पे पहला पेज पे जितने भी आ रहे हैं, ये देखिए ये सब जो हेडर्स है ये भी आपके टैग हो सकते हैं। आप देखिए ये सब जो हेडर है ये भी आपके टैग हो सकते हैं। यानी पहले पेज पे ये सर्च पे आपने पर्टिकुलर कीवर्ड्स डाला, आपके वीडियो के जो टाइटल्स है वो आपने यहाँ पे डाले, तो डालने के बाद ये सब जो रिजल्ट में आ रहा है ये सारे आपके टैग हो सकते हैं। यहाँ पे देखिए नीचे भी ये भी आपके टैग हो सकते हैं। लोग ऐसे भी सर्च करते हैं, देखिए लोगों लिखा हुआ है ना रिलेटेड सर्चेस करके, Google my business secret, Google my business SEO, तो ये सारे टैग है। मतलब ये एक तरीका है और बहुत सारे बड़े यूट्यूबर ये टैग ये तरीके को फॉलो करते हैं क्योंकि ये Google का सजेस्टेड है, इसके लिए Google मतलब सबसे बेहतरीन है और Google का जो है YouTube जो है Google के ही प्रोडक्ट है। तो इसके लिए ये तरीका वन है, हम सीखे कि आपको टैग कैसे लिखना है। अभी चलते हैं तरीका टू। तरीका टू जो है मैं आपको YouTube में करके दिखाऊंगा, क्योंकि आप वीडियो अपलोड YouTube में करेंगे तो मैं आपको YouTube में करके दिखाऊंगा। आपको सिंपली क्या करना है, आपको आपके YouTube page पे आ जाना है। YouTube page पे आके YouTube के जो सर्च बार है जहां पे हम वीडियो सर्च करते हैं तो वहां पे आपको टाइप करना है। यहाँ पे देखिए मैंने जैसे यहाँ पे टाइप किया कि Google my business, यहाँ पे मैंने टाइप किया। जैसे मैंने Google my business type किया वहां पे मेरा माउस है, यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली इतने सारे सजेस्टेड आ रहा है। यानी ये Google my business ए भी टैग है, Google my business tutorial ए भी टैग है, Google my business optimisation ओ भी टैग है, Google my business tips ये भी टैग है, Google my business in Hindi ये भी टैग है। तो ये सारे डिफरेंट डिफरेंट टैग है। ये भी एक बेहतरीन तरीका है, यहाँ पे आपको जो सही लगे उसको आप कॉपी कर सकते हैं आपके ये वर्ड डॉक्स पे या आपके नोटपैड पे आप एक एक कॉपी कर सकते हैं, टाइप भी कर सकते हैं। यानी अगर YouTube खुद सजेस्ट कर रहा है उसका मतलब ये हो गया कि लोग इसी टाइप के डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड्स पे लोग सर्च करते हैं। तो ये भी एक फुल प्रूफ तरीका है और ये जो तरीका है ये दोनों के दोनों कुछ भी कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ नहीं है, तो एकदम फुल प्रूफ तरीका है। सो तरीका वन, आपको Google में जाके चेक करना है, Google के सजेस्टेड कीवर्ड्स जो है जिसको हम YouTube में टैग बोलते हैं वो ले सकते हैं। और तरीका टू है, आपको YouTube में जाके सर्च करना है, YouTube में जो सजेस्टेड है वो ले सकते हैं। अभी चलते हैं, आपको मैं मेरे वर्ड फाइल में दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, जो टैग है वो दो टाइप के टैग होते हैं, एक शॉर्ट टेल कीवर्ड टैग होते हैं और एक लॉन्ग टेल कीवर्ड टैग होते हैं। तो आपको शॉर्ट टेल का मतलब है जो छोटा छोटे में लिखा हुआ है। अभी ये देखिए, ये लोकल एसईओ लिखा हुआ है, यानी ये शॉर्ट टेल कीवर्ड है जो तीन वर्ड से कम है, तीन वर्ड से वर्ड्स या फिर तीन वर्ड से कम है वो शॉर्ट टेल है, और जो तीन वर्ड से ज्यादा है वो लॉन्ग टेल है। तो आपको जब टैग लिखना है आपको शॉर्ट टेल और लॉन्ग टेल दोनों को मिक्स करके लिखना है। जैसे आप इस पर्टिकुलर वीडियो में देख सकते हैं, ये जो है ये सब लॉन्ग टेल कीवर्ड्स है, बट ये जो है ये शॉर्ट टेल कीवर्ड है, ये जो है शॉर्ट टेल कीवर्ड है। हाँ, कीवर्ड्स लिखते वक्त, टैग लिखते वक्त एक चीज जरूर ध्यान रखें, आपको आपके चैनल के नाम या आपके नाम भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे मेरे चैनल का नाम है RND digital, मेरा नाम है बंशीधर जेना, तो ये भी हम लिख सकते हैं, ताकि मान लीजिए कोई मेरे चैनल का एक वीडियो देखा तो मेरे वीडियो उसको सजेस्टेड में दिखाने लगेगा। अगर मैं यहाँ पे टैग में, उस वीडियो के टैग में मैंने मेरे चैनल का नाम या फिर मेरे नाम नहीं दिया हुआ है तो वो सजेस्टेड में या फिर सर्च में नहीं आएंगे। तो ये दो तरीका जो है ये फुल प्रूफ तरीका है फ्रेंड्स। तो अगर आपको ये आप इंप्लीमेंट करके आप आपके वीडियो में ये देख सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने एकदम सिंपल सरल टिप्स आपको बताया, दो टिप्स बताया। जितने भी बड़े यूट्यूबर हैं, जितने भी बड़े क्रिएटर हैं, ये टिप्स यूज़ करते हैं। एज ए न्यू क्रिएटर्स मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप भी आपके वीडियो में टैग लगाइए। आप आपके वीडियो में tags लगाने के लिए मैंने जो दो टिप्स बताया, आप अल्टरनेटिवली आप ये टिप्स यूज़ कर सकते हैं। आप अगर मेरे चैनल में पहले बार है, मेरे चैनल में आप वीडियो पहले बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे डिजिटल मीडिया मार्केटिंग के रिलेटेड मैं सारे technical video free of cost में आपके लिए बनाता रहता हूँ। तो यहाँ पे हम कोई थ्योरी, कोई ज्ञान नहीं देते हैं, सिर्फ टेक्निकल वीडियो आपको मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना और मेरे वीडियो को लाइक्स करना। आपको इस वीडियो में सबसे अच्छा क्या लगा ज़रूर comments में बताना। अगर आपको लगे कि ये वीडियो आपके कोई फ्रेंड्स के काम के है तो प्लीज़ उनको शेयर भी करना। सो, इस टाइप के और क्या वीडियो चाहिए वो भी मुझे comments में बताना। फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप ऐसे ही सीखते रहिए, ऐसे ही RND digital channel का आप वीडियो देखते रहिए। Thank you so much friends, have a good day.